आप इसे कितने लोगों को भरोसा है कि आप अशुद्धियां नहीं करते लिखते हुगे बहुत बढ़िया, very good और कितने लोगों को लगता है कि बहुत सारी करते हैं और ऐसे लोग जो कहना चाहरे हैं कि हम अशुद्ध लिखते हैं और अशुद्ध ही लिखेंगे हम शुद्ध नहीं करेंगे इसको आपके कहने पर ऐसे कितने लोग हैं ऐसा कोई नहीं, गनीमत है कि ऐसा कोई नहीं है तो जो अशुर्द लिखते वो चाहरे हैं ना कि ठीक कर लें हाँ तो हम मिलके ठीक करेंगे बीचिस में जिक्रे करेंगे जैसे हसी मज़ा करने के लिए मैं एक दो शब्द पूछता हूँ आप बताएं कि उनमें से कौन सा शब्द ठीक है और कौन सा गज़त है जैना बोलना नहीं है किवल हाथ खड़ा करना है बोलना नहीं अभी अभी हाथ भी नहीं खड़ा करना है पहले मैं दो तिन लिख लेता हूँ उसके बाद ठीक है किशी को बोलना नहीं है तो आप मेंसे कितने लोग मानते हैं कि कि तीनों शब्द सही लिखे हैं, हाथ ख़ड़ा कर लें। बंडरफुल। कितने लोग मानते हैं कि तीनों गलत लिखे हैं। ऐसी लोगों के संख्या सोच लेजिए। चेहरा पहचा नौशब का। एक, दो, तीन, चार, पाँच, साथ, नौ, दस। और कितने लोग मानते हैं कि दो ठीकें एक गलत है। इसमें ज्यादा है, मोदी लहर इसमें चली है। कितने लोग मानते हैं कि एक सही है, दो गलत है। ऐसे लोग करीब, बारह क्यासपरा से, चली। मज़े की बात है कि तीनों गलत है। देखिए। अभी अभी हाथ खड़ा कि अथा शुद्या नहीं करते और फिर हाथ खड़ा कि तीनों सही है और अचानक सामने से बताए कि तीनों गलत लिखे हुआ हैं इससे डरना नहीं है ऐसे शब्द हिंदी में दस ही है कुल मिलाके, जिनमें से तीन आगया आपके सामने है मैं टीचर ड़ाने के लिए बोल सकता है कि मैं ऐसे और बहुत शब्द बता हूंगा ऐसे कुल मिला के आट-दस ही शब्द है ज्यादा नहीं है आट-दस ही होते हैं किन्तों खेलने के लिए बच्छों को ये महसूस करवाने के लिए कि हो सकता है कि कुछ शब्द हमें ठीक से मैं पता हूं इन शब्दों का इससे मल किया जाता है तो जिन लोगों ने कहा था कि तीनों गलत हैं वहाथ खड़ा करें अब तीन चर बढ़ गए हैं सम्मान हुआ तो बढ़ गया चानक तीन लोग आब बताईजरा कैसे ठीक करें उठके बताईए मैं ठीक कर देता हूं इस कि अधाया विदाऊ है जिया को अब आधिक अब ठीक है है कि अब ठीक हो approximer में। इसमें कि आचा ये कि इतने लौग और कि अभी गलत है करी 15 अभी इस लोग है अभी भी गलत है ये बैठी ये सही है अतिशय प्लस उकती लेकिन बचपन से लोग रटते हैं अतिशय उकती आदेशय में रटते हैं तो अभ्यास मोई पड़ जाता है ये वो गलती हैं जो हम बचपन से करते हैं इसलीए हमें लगता ही नी कि गलत हो सकता है शर्नगार तो ठीक लग रहा है नहीं लग रहा जैसे ये है शर ठीक है शर तो होई गया पहले से ये और लगा दिया अब इसको बोल के बताओ कोई कैसे बोलेंगे एक ऐसा शर जिसमें र भी लगा हो और री भी लगा हो एक सार बोलना है नहीं अगर आप श्री बोलेंगे तो मैं कहुँगा श्री तो यह होता है आप इसे कौन बोल सकता है इसके लिए जिसने गोरख आसन कर रखाओ ठीक से वही बोल पाएगा बाकी किसी के बसकी बात दिया कौन बोल पाएगा इसको कोई नहीं बोल सकता इसका उचारण असंभव है आप बोलेंगे हाँ बोली कौन है है श्रा अगर श्रा है तो फिर ये अब आपको इन दोनों को बोलने बारी बारी और बताने नहीं कि पहले कौन सा बोला बाब में कौन सा बोला ये जनता बताएगी दोनों बोलिए इस तरह से कि दोनों का अंतर बिस्पष्ट हो जाए बोलो बोलो सिर्फ बोलो हाँ आपको खुद भी समझ आ रहा होगा कि मामला फस गया है बैठी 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 किसी में सहस नहीं है बोली नहीं सकते असंभव है उच्छारण असंभव है ठीक है तो यह जो है यह श है यह श है जैसे यह भ है भ में र लगाना हो तो ऐसे लगाजेते हैं ब्र और भ में रि लगाना हो तो ऐसे लगाजेते हैं भी भा से भा बनेगा तो साइड में ऐसे लगाएंगे और भी बनाना होगा री लगाना होगा तो नीचे लगा देंगे यही तरीका है ऐसे ही क्योंकि हमें अभ्यास बच्पन से इसका है तो हमें यह नहीं पता होता कि यह वला जो लगा हुआ है यह रह है यह श्रव है श्रव इसमें से रह अठा देंगे तो यह रह जाएगा और रह अठा के री लगाएंगे तो ऐसे लिखा जाएगा लगभग सारी किताबों में भी गलत लिखा होता है क्योंकि हिंदी की टाइपओलोजी में, टाइपिंग के सौफट वेश में आम तरपर यह वा बच्पन से वही याद कर रहे हैं लेकिन खुशी की बात है कि ऐसे शब्द कुयमला के आड़ दस ही है